सभी फाउंडर को यह जानकर खुशी होगा कि जनवरी माह की अपेक्षा फरवरी माह में Onpassive पोर्टल पर ज़्यादा ट्रैफिक आया है, जबकि जनवरी माह 31 दिन का होता है और फरवरी माह 28 दिन का ही होता है। इसके बावजूद भी Onpassive पोर्टल पर फरवरी माह में ज़्यादा ट्रैफिक आना सभी फाउंडर के लिए अच्छी बात है। यदि आपने फरवरी माह का Onpassive ट्रैफिक डिटेल वाला वीडियो नहीं देखा है तो उसे मैं इस वीडियो के अंत में लगा दूंगा, जिस पर क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि oconnectlaunch कब होगा। तो इसके बारे में मैं सभी फाउंडर को बताना चाहूँगा कि oconnectsubtitle फीचर की वजह से Launch नहीं हो पा रहा है। सबटाइटल फीचर को यदि हम किसी दूसरे वीडियो लाइब्रेरी वेब टूल के साथ कंपेयर करें तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। जैसा कि आपको पता ही होगा कि यूट्यूब पुराना वीडियो लाइब्रेरी है, इसके बारे में हर कोई जानता है, चाहे वह बच्चा हो, नौजवान हो या बुजुर्ग हो। यूट्यूब पर वीडियो देखकर हर उम्र के लोग अपने नॉलेज को बढ़ाते हैं, लेकिन Onpassive को 14 लाख फाउंडर के अलावे कुछ ही लोग जानते हैं। इसके बावजूद भी यूट्यूब में वीडियो अपलोड करने के बाद ही सबटाइटल फीचर का ऑप्शन अप्लाई होता है। मैं यूट्यूब पर 2018 से ही वीडियो अपलोड कर रहा हूं और करीब सैकड़ों वीडियो अपलोड कर चुका हूं। इसके बावजूद मेरे कुछ ही वीडियो पर सबटाइटल का ऑप्शन ऑटो जनरेट हुआ है। यूट्यूब का कहना है कि जिस वीडियो का वॉइस स्पष्ट होता है उसी वीडियो पर सबटाइटल का ऑप्शन ऑटो जनरेट होता है, जबकि मेरे सभी वीडियो का वॉइस लगभग स्पष्ट ही होता है। इसके बावजूद भी मेरे वीडियो में सबटाइटल का ऑप्शन ऑटो जनरेट नहीं हो पाता है। वहीं oconnect एक live video conference web tool है, जिसमें लाइव कॉन्फ्रेंस के दौरान कभी-कभी आवाज़ स्पष्ट नहीं आता है। इसके बावजूद भी इसमें ऑटो सबटाइटल जनरेट करने का फीचर दिया जा रहा है, तो यह एक बड़ी बात है। यूट्यूब इतना बड़ा वीडियो लाइब्रेरी है, इसके बाद भी इसमें वीडियो अपलोड करने के बाद भी ऑटो सबटाइटल जनरेट नहीं हो पाता है, तो आप समझ सकते हैं कि oconnect में लाइव वेबिनार के दौरान ऑटो सबटाइटल जनरेट करना कितना मुश्किल काम हो सकता है। और इस मुश्किल काम को किया जा रहा है तो इसमें समय तो लगेगा ही। यदि oconnect में सबटाइटल का प्रॉब्लम सोल्व हो जाता है तो oconnect को Launch किया जा सकता है। अब हम बात करते हैं कि oconnectlaunch कब होगा। जहां तक मैं समझ रहा हूं और जितना मुझे अनुभव है उसके अनुसार जब तक oconnect में सबटाइटल वाला फीचर ऐड नहीं हो जाता है तब तक हो सकता है कि oconnect को Launch नहीं किया जाए, या ऐसा भी हो सकता है कि लाइव वेबिनार के दौरान सबटाइटल फीचर को ऐड करने में ज़्यादा मुश्किल हो रहा है तो बिना इस फीचर के ही oconnect को Launch कर दिया जाए और Launch करने के बाद बाद में इस फीचर को ऐड करके oconnect को अपडेट किया जाए।
यह पूरी तरह से Onpassive के सीईओ मिस्टर एस मुफारे के ऊपर निर्भर करता है। इसलिए यह कहना बेमानी होगा कि O-Connect इस दिन Launch हो रहा है। अब आप समझ गए होंगे कि O-Connect को Launch करना और न करना पूरी तरह से Onpassive के सीईओ मिस्टर एस मुफारे के ऊपर निर्भर करता है। इस वीडियो से संबंधित यदि आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमें नीचे comment में पूछ सकते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और इस तरह का वीडियो देखना पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।